नमस्कार, मैं अमित चौरसिया बहुत स्वागत करता हूं नालन्दा दस्तक न्यूज़ में। कोरोना ने एक बार फिर से अपना आतंक मचाना शुरू कर दिया है। जी हां, आपने सही सुना, पिछले 24 घंटे में कोरोना के तिरपन हज़ार से भी अधिक नए मामले सामने आए हैं, जो कि एक चिंता का विषय है। कई राज्यों में इसको लेकर के लॉकडाउन लगा गए लगा दिए गए हैं और कई राज्यों के कई जिलों में पूर्ण लॉकडाउन लगा दिए गए हैं। देखिए Ayushi की एक खास रिपोर्ट।
coronavirus को काबू करने के लिए लगे लॉकडाउन के एक साल बाद भी हालात अच्छे नहीं हैं। आज से ठीक एक साल पहले देश में कोरोना संक्रमण के करीब 500 मामले आने पर लॉकडाउन लगा दिया गया था, जबकि एक साल बाद रोजाना मिल रहे कोरोना संक्रमितों की आंकड़ा तिरपन हजार के पार हो गया है। महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में महामारी ने विकराल रूप धारण कर लिया है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण से तिरपन हजार चार सौ छिहत्तर से अधिक लोग संक्रमित हुए हैं और दो सौ इक्यावन की जान चली गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को यह जानकारी दी। coronavirus को काबू करने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के एक साल बाद भी हालात भयावह है। सक्रिय मामले लगातार बढ़ रहे हैं और मौतों की आंकड़ा भी एक बार फिर रफ्तार पकड़ रहा है। महाराष्ट्र, पंजाब, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ और गुजरात में कोरोना के मामले तेजी से बढ़े हैं और इन्हीं राज्यों में मौतों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। 24 मार्च तक बीते 24 घंटे में महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा अट्ठाईस हज़ार छः सौ निन्यानवे केस दर्ज हुए। इसके बाद पंजाब में दो हज़ार दो सौ चौवन और कर्नाटक में 2010 नए केस सामने आए। सबसे ज़्यादा 132 मौतें भी महाराष्ट्र में दर्ज हुई। इसके बाद पंजाब में तिरपन और छत्तीसगढ़ में 20 मौतें हुई हैं।
तो ये थी कोरोना से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स। ऐसे ही कोरोना से जुड़ी अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे नालन्दा दस्तक। वीडियो जर्नलिस्ट Gautam के साथ नालन्दा दस्तक, नालंदा।